आजकल हमारे छोटे छोटे बच्चे जो हैं बहुत ही जल्दी किसी न किसी बीमारी के शिकार हो जाते हैं। कारण ये है कि उनका जो इम्यून सिस्टम है बहुत ही पुअर है, वीक डाउन हो चुका होता है और उनमें इतना स्टेमिना नहीं रहता कि बीमारी से लड़ सकें, या बीमारी ना भी हो तो अपनी रोज़मर्रा के कार्यों में वो अपनी पूरी एनर्जी को एक्सेल कर सकें। जैसे स्कूल में बच्चे थोड़ा सा दौड़ते हुए थक जाते हैं, उछल कूद करते समय थक जाते हैं, सांस चढ़ जाता है, अस्थमैटिक हो जाते हैं, यानी कि कोई भी बीमारी या कोई भी एक्स्ट्रा एक्सर्शन उनको बहुत जल्दी वीक कर देती है। तो ये सर्दियां हैं उत्तम समय कि आप उनका इम्यून सिस्टम बिल्डअप करें। कोशिश करें कि अपने बच्चे को किसी ना किसी तरह से आंवला ज़रूर खिलाएँ, त्रिफला ज़रूर खिलाएँ। और अगर जिन बच्चों को रेस्पिरेटरी ट्रैक की तकलीफ़ें हैं उनको आंवला देने के साथ साथ अगर च्यवनप्राश का भी सेवन कराया जाए, जो एक चम्मच सुबह शाम दूध के साथ दिया जा सकता है, तो रेस्पिरेटरी सिस्टम का स्टेमिना इंप्रूव होता है। इसके अलावा अगर हम हरड़ का इस्तेमाल कराते हैं या अमृता जिसको हम गिलोय बोलते हैं उसका इस्तेमाल कराते हैं, जो खाने में बहुत कड़वी होती है लेकिन उसका आप घन सत्व ले सकते हैं या उसका पाउडर करके उसको मिश्री में मिला के बच्चे को दे सकते हैं, जिससे उनका इम्यून सिस्टम भी बढ़ेगा और साथ उनकी बीमारियों से लड़ने की क्षमता भी बढ़ेगी। इसके अलावा आप जो नेचुरल प्योर शहद होता है उसका भी अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो भी वो कफ जन्य जो बीमारियां हैं उनसे लड़ने में सहायता देता है और शरीर को एनर्जी देके उनका इम्यून सिस्टम इम्प्रूव होता है। ख़ास तौर पे आजकल के मौसम में जो प्रचुर मात्रा में अवेलेबल है उसमें आप आंवला ले सकते हैं, गाजर ले सकते हैं, संतरे ले सकते हैं, जो आपकी इम्यूनिटी को भी बढ़ाते हैं और आपको हेल्दी भी रखते हैं।